हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, जय हिंद। क्या हाल चाल है सबके? तो सर आज से, क्योंकि अब आपका टाइम इस सेशन में आपका कम देखने को मिलता है हमको, तो मैंने बिना किसी ब्रेक के उन सब लोगों के लिए जो कि आपका तैयारी कर रहे हैं या प्रिपरेशन अपनी करना चाहते हैं, तो उनके लिए आज से आपका शुरू कर रहा हूं मैं साइंस। अब ये जो साइंस है सर, ये मान लीजिए कि साइंस आपका जो है क्लास नाइन्थ और क्लास टेंथ, मैं सिर्फ एनसीईआरटी के बेस पर आपका चलूंगा, पर क्योंकि आजकल आपका जो है क्या हो गया है, upsc थोड़ा सा डायनामिक हो गया है और डायनामिज्म के साथ आपका वो डे टू डे लाइफ आपका क्वेश्चन पूछता है, ठीक है। डायनामिक होकर आपका वो क्या पूछता है, डे टू डे लाइफ आपका एग्जाम्पल पूछता है। तो हम डे टू डे लाइफ आपका एग्जाम्पल पर कवर करेंगे चीज़ें, और जितने भी आपका currentaffairs में चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी जिससे साइंस एसोसिएट होगा कोई भी, जैसे फॉर एग्जांपल इस साल के पेपर में उसने जेम्स वेब टेलीस्कोप पूछा है, तो ऐसे कोई भी अगर आपका चीज़ न्यूज़ में देखने को मिलेगी तो उसको भी साथ-साथ आपका कवर करते रहेंगे। उम्मीद करता हूं कि आप लोग जो पहली बार तैयारी कर रहे हैं वो इसके प्रॉपर नोट्स बनाएंगे बैठकर, और जो लोग आपका जो है जिनके पास नोट्स हैं वो सिर्फ इनको आपका जो है 1.5 पर भी देख लेंगे, तो 1.5 पर देखकर आपका जो है क्या हो जाएगा, रिवीजन आपका हो जाएगा। मैं इन लेक्चर्स को आपका छोटे-छोटे पार्ट्स में रखूंगा। मैक्सिमम वीडियो जो रहेगी वो 15 से 20 मिनट की आपका रहेगी। आप अपना प्रॉपर रिवीजन कर सकते हैं और 15 से 20 मिनट में ही आपको जो है कहीं पर भी हो बस ईयरफोन लगाकर आपका सुन लेना, जिससे आपके रिवीजन होते हुए चलेंगे। मैंने आपका शुरुआत की है चैप्टर 1 से क्लास टेंथ, ठीक है। तो क्लास टेंथ में आपका क्या करेंगे, क्लास टेंथ के पहले सारे टॉपिक कवर करेंगे, फिर क्लास नाइन्थ पर आपका चलेंगे हम, ठीक है। तो ऐसे करेंगे आपका शुरुआत। और सबसे पहले आपका जो है हम कर रहे हैं chemistry की बात। तो chemistry का जो पहला चैप्टर है जिसका नाम है chemical reaction and equation, इसमें कुछ चीज़ों के ऊपर आपका चर्चा होगी। जैसे एक तो आपके इसके रिएक्शंस बहुत काम के हैं, जैसे फॉर एग्जांपल एक तो आपका जो है डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन के एग्जांपल पूछता है वो, ठीक है। इसके अलावा आपका ऑक्सीडेशन कैसे होता है, रिडक्शन कैसे होता है, तो ऑक्सीडेशन रिडक्शन के बारे में आपका आते रहे हैं क्वेश्चन। रिडॉक्स रिएक्शन क्या होती है उसके बारे में आपका चर्चा करेंगे। इसके अलावा डबल डिस्प्लेसमेंट आपका रिएक्शन क्या होती है उसको भी आपका थोड़ा सा देखेंगे और इसके बारे में आपका चर्चा करेंगे, ठीक है। फिर एक लास्ट में आपका जो है हम बात करेंगे बैलेंसिंग द इक्वेशन के ऊपर, पर उससे पहले आप ये मान लो कि मैं आपका बेसिक्स एक बार कंप्लीट करता हुआ चलूंगा, जिससे आपकी चीजें क्या हो जाएं, कवर हो जाएं। चलिए सर, तो सबसे पहले आज हम बात करने जा रहे हैं आपका दो चीजों के बारे में। एक होता है सर आपका केमिकल चेंज और एक होता है सर आपका फिजिकल चेंज। देखो बच्चा बच्चा जानता है जी कि केमिकल चेंज और फिजिकल चेंज आपका क्या है। तो अगर मैं केमिकल चेंज और आपका फिजिकल चेंज को उठा लूं, फॉर एग्जांपल अभी के लिए मैं आपका ये बात करना चाहता हूं कि केमिकल चेंज क्या है और फिजिकल चेंज क्या है।
तो सर जब भी आप फिजिकल चेंज के बारे में बात करते हैं तो फिजिकल चेंज आपका एक ऐसा चेंज है जो कि अपनी ओरिजिनल फॉर्म को आपका रिटेन करता है। मान लो आपके अंदर कुछ इमोशंस हैं, मान लो आपके अंदर कुछ प्यार की भावना है, तो आप क्या नहीं कर सकते, इन चीजों को खत्म करके नहीं आपका जो है बिल्कुल खत्म कर सकते। कुछ टाइम के लिए ऐसा हो सकता है कि आप इनको कम कर दे, बट अगर ये आपके ओरिजिनल फॉर्म में है तो ये वापस आपका अपनी फॉर्म को कवर कर लेंगे, ठीक है। तो ऐसे ही फिजिकल फॉर्म होती है हमारी। फिजिकल फॉर्म का मतलब है कि इससे किसी नए तरीके का आपका प्रोडक्ट कभी फॉर्म नहीं होगा, ये जैसा है वैसे ही अपनी ओरिजिनल फॉर्म को देखने को मिलेगा, ठीक है। अगर मैं आपका कुछ भी कर दूं इसको, मतलब थोड़े देर के लिए आपका चेंज करने की कोशिश भी करूं, तो ये रिवर्सिबल प्रोसेस है। रिवर्सिबल का मतलब होता है कि इसको वापस आपका क्या किया जा सकता है, वापस आपका कन्वर्ट किया जा सकता है। जैसे हम डे टू डे लाइफ पर आपका एग्जाम्पल समझते हैं, तो सबसे पहला एग्जाम्पल मैं आपको समझाता हूं, मेल्टिंग ऑफ आइस। समझ रहे हैं आप मेरी बात? अब ये मेल्टिंग ऑफ आइस जो आपका दे रखा है सर, यहां पर अगर मान लीजिए ये ग्लेशियर है, अब ये ग्लेशियर है तो यहां पर आपका क्या हो, ये ग्लेशियर पर अगर बहुत ज्यादा धूप पड़ने लग जाए तो ये पानी सारा आपका क्या हो जाएगा, सारा पानी आपका जो है बिल्कुल बिखर जाएगा। जैसे ही आपका ये पानी में कन्वर्ट हुई पूरी आइस, उसके बाद अगर यहाँ पर भयंकर लेवल की ठंड पड़ती है और टेम्परेचर चला जाता है माइनस दस डिग्री, माइनस बीस डिग्री, और जो कंडीशन है आपका आइस की फॉर्मेशन होने की, तो ये दोबारा से आपका कन्वर्ट की जा सकती है आइस के अंदर। आप फ्रीज में भी देख लेना, कभी लाइट अगर आपके घर में चली जाए तो वो जो फ्रीजर में रखी हुई आपकी प्लेट होती है वो पानी में कन्वर्ट हो जाती है, और जैसे ही लाइट वापस आती है वैसे ही वो क्या कन्वर्ट हो जाएगी, वो आपका बेसिकली बर्फ में कन्वर्ट हो जाएगी। एक और एग्जाम्पल लेके बताता हूँ। जैसे ये वैक्स है, अगर मैं इसको कैंडल को आपका क्या करूंगा, कैंडल को आपका मैंने जला दिया और ये कन्वर्ट हो गया अब आपका क्या, वैक्स के अंदर। इस वैक्स से मैं वापस आपका कैंडल आपका बना सकता हूं। तो ये कुछ एग्जाम्पल हैं जो कि हमारे फिजिकल फॉर्म को दिखाते हैं। इससे हमेशा आपका जो है नया प्रोडक्ट आपका बनता हुआ तुम्हें दिखाई देगा। और फिजिकल चेंज आपका टेम्परेरी चेंज होते हैं। कैसे चेंज होते हैं? टेम्परेरी चेंज होते हैं, उसके बाद उनको वापस आपका किया जा सकता है। इसके अलावा एक और चीज याद रखिएगा, जब भी कभी आपका जो है हम फिजिकल चेंज देखेंगे तो उसके मास पर बहुत ज्यादा कोई फर्क नहीं पड़ेगा या मास कभी भी उसका चेंज नहीं होगा। इसी के साथ अगर मैं आपका केमिकल चेंज की तरफ आपका लेकर चलूं आपको, तो केमिकल चेंज का मतलब है कि जहां से अगर कभी भी फिजिकल फॉर्म की डेंसिटी, मास या वॉल्यूम में कोई भी चेंजेस आते हैं तो वो क्या करेंगे, वो आपका एक न्यू प्रोडक्ट बनाने की कोशिश करेंगे। और जब भी कभी न्यू प्रोडक्ट आपका बनाने की कोशिश हुई तो इसका मतलब ये है कि ये आपका जो है एक ऐसा रिएक्शन है जो कि क्या नहीं है, जो कि आपका रिवर्सिबल नहीं है, which means कि ये इरिवर्सिबल आपका हो जाएगा। इरिवर्सिबल है मतलब आपका जो है इसमें किसी भी तरीके के हम चेंजेस नहीं कर सकते। अब फॉर एग्जाम्पल मान लो मैं एक पेपर लेता हूं और इस पेपर को आपका मैंने नाव बना दिया, नाव बना दिया तो नाव से पेपर तो आपका वापस बनाया जा सकता है। मान लो जैसे ये नाव थी मेरे पास, ठीक है, ये मेरे पास आपका फोल्डिंग ऑफ पेपर है, इससे मैंने नाव बना दी, इससे मैं दोबारा आपका सही कर कर पेपर तो बना सकता हूं, बट अगर मैंने इसको आपका पेपर को जला दिया, मान लो आपका इसको जला दिया, तो इससे मेरा आपका क्या मिलेगा, मुझे न्यू प्रोडक्ट आपका बनेगा जो कि मेरे पास क्या है, ऐश, या इसको राख भी कहते हैं। बट इसको क्या मैं वापस आपका पेपर में कन्वर्ट कर सकता हूं? Answer is no. या फिर जैसे हमने आपका डाइजेशन ऑफ फूड किया, अब भाई डाइजेशन ऑफ फूड के बाद वो सीक्रेट हो जाएगा, वो निकल जाएगा, अब उससे भाई मैं दोबारा खाना थोड़ी बना सकता हूँ, समझ रहे हो मेरी बात। तो डाइजेशन ऑफ फूड आपका जो है क्या है, ये केमिकल प्रॉपर्टी का एग्जाम्पल हमारा रहता है। तो I hope कि आपका जो दो चीजें मैंने अभी तक बताने की कोशिश की है कि एक तो आपका केमिकल चेंज क्या होता है और एक फिजिकल चेंज क्या होता है, ये आपको आपका समझ में आ गया होगा। तो केमिकल चेंजेस और आपका जो है chemical reaction occurs when the chemical composition of a substance changes, ठीक है। तो केमिकल चेंजेस में क्या हो जाएंगे, आपका कोई भी सब्सटेंस को चेंज कर रहे हैं। अब फिजिकल चेंज के जैसे डे टू डे एग्जाम्पल पर कई सारे एग्जाम्पल आपसे पूछ सकता है, जैसे ब्रेकिंग ऑफ ग्लास, ठीक है। अब ग्लास अगर टूट गया है तो इसको वापस आपका सही किया जा सकता है। मिक्सिंग ऑफ कैंडल्स, इनको सही किया जा सकता है। इसके अलावा फोल्डिंग पेपर, श्रेडिंग पेपर, फिर मेल्टिंग ऑफ आइस, फिर कटिंग ऑफ हेयर दोबारा उग जाएंगे, चॉपिंग ऑफ वुड, इनको भी आपका दोबारा आपका सही किया जा सकता है। Dry ice sublimation, boiling water, ये भी आपका जो वापस लिया जा सकता है। ब्रेकिंग एग, अब देखो सब चीजें आपका जो है क्या है, ये ये हम आपका देखते हैं कि फिजिकल चेंज है, इनको आपका क्या किया जा सकता है, इनको आपका दोबारा से सही किया जा सकता है। ये एक तरीके से आपका जो है रिवर्सिबल की फॉर्म में है। रिवर्सिबल मतलब आपका टेम्परेरी चेंज है, समझ रहे हैं आप मेरी बात। तो ये चीजें आपका एग्जाम्पल में आपका याद रखिएगा, फिजिकल चेंजेस के एग्जाम्पल। बट अगर केमिकल चेंजेस के एग्जाम्पल पे आएंगे तो केमिकल चेंजेस जैसे आपने आपका क्या लेकर आए, आप अपने घर में आपका बनाना लेकर आते हो, समझ रहे हो मेरी बात, और जैसे ही आप बनाना लेकर आते हो आप उसको थोड़ी देर आपका क्या रख दो, खुले में रख दो। तो खुले में रखने के बाद एक दो दिन में ही आप उस पर देखते हैं कि वो काला काला आपका बनाना पड़ जाता है, और उससे क्या होता है, उसको आपका जो है बेसिकली एयर के कॉन्टेक्ट में वो आ गया, या फिर रोस्टिंग रोटिंग हो जाती है उसकी। तो जैसे ये रोटिंग है, देखो इसकी, ये हमारी नाशपाती है, इसकी भी रोटिंग हो गई, ठीक है। या फिर आपका रस्टिंग ऑफ आयरन आपने सुना होगा, कई दिनों तक अगर आप उसके ऊपर पानी डाल दो, कोई नी, नीडल ले लिया आपने, उसके ऊपर आप पानी डालो, उसको खुले में छोड़ दो, तो ये क्या हो जाता है, रस्टिंग हो जाता है। ये केमिकल चेंजेस के एग्जाम्पल है। अब सर अगर मैं आपको दो तीन चीजें आपका ये बता दूं कि केमिकल चेंजेस और आपका ये आपको समझ में आ गए हैं, तो सर एक दो चीजें आपका जो है आपको समझने की बहुत ज्यादा जरूरत है। वो क्या है सर कि सर केमिकल चेंजेस हो रहे हैं, ये सारे आपका चेंजेस देखने को मिल रहे हैं, तो हमारी आपका जो है ना किताब के अंदर एक, एक स्टडी केस दे रखा है। स्टडी केस में आपका जो है क्या है, मैग्नीशियम रिबन का एग्जाम्पल दे रखा है। कभी भी पेपर में आपसे पूछे कि मैग्नीशियम रिबन का एग्जाम्पल आपको क्या दिखाता है, तो सर जरा ध्यान से सुनिएगा। देखो मैग्नीशियम रिबन के अंदर आपका क्या इन्वॉल्वमेंट होगी। देखो सबसे पहले आपका जो है हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम आपका जो है बेसिकली एक Mg ले लेंगे, Mg आपका जो है प्लस उसके साथ ऑक्सीजन को आपका बेल्ट कर देंगे, ठीक है।
अब अगर मैं Mg plus आपका जो है ओ, इसको ऑक्सीजन को आपका बिल्ड कर रहा हूं तो ये ये वाली जो साइड होती है ना मेरी, हमेशा जो एरो के पीछे की तरफ आपका दिखाई देगी, इसको हम बोलते हैं आपका रिएक्टेंट। इसको क्या बोलते हैं हम? इसको बोलते हैं रिएक्टेंट। और जो एरो आपका मुझे दिखाई दे रहा है उसको हम हमेशा आपका बोलेंगे प्रोडक्ट। तो Mg plus O two अगर मैं मिलाऊंगा तो मुझे हमेशा आपका जो है मैग्नीशियम ऑक्साइड आपका देखने को मिलेगा। इसकी बैलेंसिंग करनी है तो अभी के लिए फिलहाल मैं इसके आगे टू लिख रहा हूं और यहां पर भी आपका टू लिख रहा हूं। कैसे करेंगे, ये टू क्यों आया ये मैं आपको बताऊंगा अभी, ठीक है, टेंशन नहीं लेना, इसकी आपका कर लेंगे। तो मैग्नीशियम रिबन जो है, अगर मैग्नीशियम रिबन को आपका बेसिकली हम बर्न करते हैं, देखो सुनो मेरी बात, अगर कभी भी कुछ ना दे रखा हो तो मतलब एक बात समझ लेना, वो बर्निंग की बात कर रहा है तो बर्निंग हमेशा आपका ऑक्सीजन की प्रेजेंस में ही होगी, समझ रहे हो मेरी बात। अगर कभी कुछ ना दे रखा हो और अगर आपसे वो पूछ रहा है कि बर्निंग हो रही है तो वो हमेशा आपका ऑक्सीजन की प्रेजेंस में ही आपका होगी। तो अब ये क्या होगा, मान लो जैसे फॉर एग्जांपल आप क्या करना, जब इस बार आपका दिवाली आएगी तो दिवाली के आपका जो पटाखे होते हैं उनके बारूद को, उनके बारूद को एक पेपर के ऊपर आपका रख लेना, समझ रहे हो मेरी बात। यहाँ पर बारूद आपका रख लिया आपने, जो अंदर उसके भरा हुआ होता है, ठीक है, उसको बारूद कहते हैं। इस पेपर को जला देना और इसके बाद आपका इस बारूद को जलाना। इसके दो ऑब्जर्वेशन आपको देखने को मिलेंगे, दो ऑब्जर्वेशन आपका निकल कर आएंगे। पहला आपका निकल कर आएगा, एक तो डेजलिंग व्हाइट आपका जो है बेसिकली स्पार्कल्स आपको दिखाई देंगे, डेजलिंग व्हाइट आपका स्पार्कल आपको दिखाई देंगे, समझ रहे हो मेरी बात। और अगर आप ध्यान से देखेंगे तो डेजलिंग व्हाइट आपका जो है स्पार्कल के अलावा इसमें जो आपका बेसिकली बर्निंग होगी वो येलोइश कलर की भी आपको दिखाई देती है। मान लो अगर मैंने आपका जो है इस मैग्नीशियम रिबन को कुछ दिनों के लिए आपका क्या कर दिया, कुछ दिनों के लिए इसको प्रेजेंस में छोड़ दिया आपका एयर की, अगर मैं इसको एयर की प्रेजेंस में आपका छोड़ देता हूं तो इसके ऊपर आपका एक ऑक्साइड की लेयर जम जाती है। क्या जम जाती है? ऑक्साइड की एक लेयर आपका जो है जम जाएगी। इसीलिए अगर मैं ऑक्साइड की लेयर इसके ऊपर जम जाता हूं तो इसको जलाना फिर मुश्किल हो जाएगा। तो जब भी मैं आपका ऑक्साइड की लेयर को साफ करना चाहता हूं तो उसके लिए मैं इस्तेमाल करता हूं हमेशा सैंड पेपर। सैंड पेपर क्या काम करेगा मेरा? सैंड पेपर जो आपका मैग्नीशियम के ऊपर या मैग्नीशियम रिबन के ऊपर जो ऑक्साइड की एक लेयर आपका जमा हो जाएगी उसको आपका क्लीन करेगा, और उसको क्लीन करने के बाद ये आपका क्या कर सकते हैं आप, आसानी से आपका जला सकते हैं। इसीलिए आपका स्टडी ऑफ मैग्नीशियम रिबन बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, यहां से आपका पेपर में क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, इसको प्लीज याद रखिएगा, ठीक है सर, है ना। ये बात आपका क्या रखेंगे आप, याद रखेंगे। अच्छा, ये जो एमजीओ है ये एक तरीके से आपका व्हाइट पाउडर दिखाई देता है। कभी भी अगर वो लिख दे कि आपका व्हाइट पाउडर है तो मतलब मोस्टली मैग्नीशियम ऑक्साइड के बारे में आपका बातचीत हो रही है, ठीक है सर। अब अगर मैं आपसे ये कहूं कि केमिकल चेंजेस हैं तो केमिकल चेंजेस के कुछ करेक्टर्स होंगे, कुछ करेक्टर आपका जो आपको पहचानने आने चाहिए। जैसे for example character of chemical reaction आपका लिख रहा हूं यहां पर मैं, यहां पर मैं लिख रहा हूं करेक्टर ऑफ chemical reaction, ठीक है सर। अब ये क्या है, जैसे फॉर एग्जांपल कभी भी chemical reaction आपको देखने को मिलेगी तो सबसे पहला आपका उसकी स्टेट में चेंजेस देखने को मिलेंगे। क्या देखने को मिलेंगे?
अब वो अपनी स्टेट को छोड़कर आपका दूसरी स्टेट में जा रही है। या फिर अगर आप ये नहीं देख पा रहे हैं तो आपको कलर में भी चेंजेस आपका दिखाई दे सकते हैं। अगर मान लो ये भी नहीं देखने को मिल रहा है तो एक गैस आपका इवॉल्व होती हुई आपको दिखाई दे सकती है या एवोल्यूशन ऑफ गैस आपको दिखाई दे सकता है। मान लो ये भी आपका जो है एक हो सकता है। तो इसके अलावा टेम्परेचर में चेंजेस आ सकते हैं। पानी आपने उबाला, पानी आपका जो है बेसिकली हाई टेम्परेचर पे आपका देखने को मिलेगा तो वो चेंज इन टेम्परेचर हो जाएगा। और उसके अलावा अगर आप प्रेसिपिटेट आपका देखते हैं तो प्रेसिपिटेट भी फॉर्म हो सकता है। ये भी एक एग्जाम्पल आपको याद रखना है कि जब भी आपका जो कुछ chemical reaction है और आपसे पूछ ले कि उसके करेक्टर क्या क्या है, तो या तो वो अपनी स्टेट को चेंज करता हुआ दिखाई देगा, या फिर अपने कलर को चेंज करता हुआ दिखाई देगा, या फिर वो गैस में इवॉल्व होता हुआ दिखाएगा। टेम्परेचर प्रेसिपिटेट को आपका चेंज कर सकता है। मैं इनके कुछ एग्जाम्पल आपको देता हूं। जैसे चेंज इन स्टेट आपका अगर मैं बात करूं तो चेंज इन स्टेट को आपका जो है कुछ इस तरीके से आप देख सकते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल मैं आपको एक एग्जाम्पल देता हूं। अगर आप देखें यहां पर H, ठीक है, हाइड्रोजन की आपका बात कर लें, और यहाँ पर आपका जो है ऑक्सीजन की आपका बात कर लें, ठीक है। तो अगर मैं आपका यहाँ पर देखूं तो ये H2O की आपका फॉर्मेशन से आपका बातचीत की जा सकती है। समझ रहे हैं आप मेरी बात? तो H2 plus O2 आपका देखूंगा तो H2 क्या है, हाइड्रोजन, ये मेरी एक गैस है। O2 क्या है, O2 भी मेरे पास आपका गैस है। तो अगर मैं H2 plus O2 आपका करता हूं तो ये एक नया प्रोडक्ट आपका मुझे बनाकर दे रहा है, which means कि इसने अपनी स्टेट को आपका चेंज कर लिया। अब H2O जो है ये मेरे पास आपका कैसा देखने को मिल रहा है, ये लिक्विड में आपका देखने को मिल रहा है। इसकी बैलेंसिंग अगर आपको करनी है तो यहाँ पर बैलेंसिंग के लिए आपका 2 लगा देंगे और यहाँ पर भी 2 लगा देंगे। ये बताऊंगा अभी बैलेंसिंग कैसे करेंगे, ठीक है। अगर मैं आपका जो है कलर के अंदर चेंजेस करना चाहता हूँ, कलर में अगर मुझे आपका चेंजेस करने हैं तो कलर के चेंजेस का एग्जाम्पल मैं सबसे पहले लेता हूँ CuSO4, copper sulphate, copper sulphate plus आपका इसमें आयरन डाल देता हूं मैं, ठीक है। अब कॉपर सल्फेट हमें पता है कि आपका ब्लू कलर का होता है। अब ये ब्लू कलर कैसे है, लिटमस पेपर क्या है, ये हम एसिड बेस और सॉल्ट में आपका पढ़ेंगे थोड़ा सा, ठीक है। तो ये ब्लू कलर का होता है। जब मैं आप अब एक चीज याद रखिएगा, एक ना अभी मैं आपका जब डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन पढ़ाऊंगा तो मैं आपको एक रिएक्टिविटी सीरीज आपका पढ़ाऊंगा। रिएक्टिविटी सीरीज आपका याद रखेंगे कि जो भी कभी हाईली रिएक्टिव मेटल होगा, जो भी कभी हाईली रिएक्टिव मेटल होगा वो आपका क्या करेगा, वो इसके साथ सल्फेट के साथ आपका रिएक्ट करेगा। मान लो जैसे आपका ये आप हो, ये आपकी आपका दोस्त है, ठीक है, और ये आपका एक कांस्टेंट है जो कि मैं हूं, समझ रहे हो मेरी बात। अब अगर आप आपका नालायक है पढ़ने में और आपकी दोस्त भी आपका नालायक है, तो तुम दोनों को अट्रैक्ट कर रहा हूं आपका मैं। अब तुम दोनों में से जो थोड़ा ज्यादा आपका पढ़ने वाला होगा, जिसके नंबर आपका सही आएंगे, वो पेपर में आपका मेरे साथ बैठेगा, क्योंकि आपका तभी तुम पास हो पाओगे। तो जो भी तुम में से ज्यादा पढ़ने वाला होगा वो मेरे साथ आपका रिएक्ट कर जाएगा, समझ रहे हो मेरी बात। तो ऐसे ही जो कांस्टेंट होगा, जैसे सल्फेट आपका कांस्टेंट होता है SO4, ठीक है, या फिर आपका क्लोराइड आपका कांस्टेंट मैंने मान लिया, तो जो भी इन दोनों में से हाईली रिएक्टिव आपका एलिमेंट होगा या सब्सटेंस होगा वो रिएक्ट कर जाएगा आपका कांस्टेंट के साथ। तो अब अगर मैं आपका इधर से देखता हूं तो ये सबसे पहले आयरन और Cu इधर देखेंगे तो ये आपका क्या देगा मुझे, F E S O four plus C U, समझ रहे हैं मेरी बात? तो क्योंकि कॉपर आपका क्या है, कम रिएक्टिव है, तो इसलिए आपका क्या मिल गया मुझे, यहाँ पर आपका देखने को मिल गया। ऐसे ही अगर मैं आपका एक और एग्जांपल दूं तुम्हें, तो C U plus O two, copper ये, उसके अलावा आपका ऑक्सीजन, तो ये मुझे देता है आपका सी यू ओ, ठीक है। अब ये मोस्टली आपका जो है, ये ऑक्सीजन जो है वो एयर का प्रेजेंस दे रही है, ये जब आपका सी ओ देगा तो मुझे ब्लैक कलर का आपका दिखाई देगा, और ये F E S O four जो बना ये बहुत ही लाइट ग्रीन कलर का आपका दिखाई देता है मुझे। कैसा दिखाई देता है? लाइट ग्रीन कलर का। और कॉपर कैसे कलर का होता है? कॉपर आपका जो दिखाई देगा आपको ब्राउन कलर का, ठीक है सर। तो ये कुछ एग्जाम्पल हैं जो कि आपका मुझे दिखाई देते हैं। अब यहीं से अगर मैं आपसे पूछ लूँ एक क्वेश्चन, एक क्वेश्चन आपके लिए आपका जो इंपॉर्टेंट होने वाला है, वो पूछता है why blue colour of copper sulphate fades when iron nail are added into the solution, are added into the solution. तो अब मेरी बात आपका याद रखिएगा, जब भी आयरन आपका रिएक्ट करेगा, आयरन आपका रिएक्ट करेगा किसके साथ, सी यू एस ओ फोर के साथ, सी यू एस ओ फोर के साथ, ये आ गया ऊपर सी यू एस ओ फोर, तो ये क्या देता है, ये हमें F E S O four जो कि आपका लाइट ग्रीन कलर का है वो देगा, एंड इसके अलावा वो कॉपर को आपका डिस्प्लेस कर रहा है, कॉपर को क्या कर रहा है, वो आपका डिस्प्लेस कर रहा है। जैसे ही उसने कॉपर को डिस्प्लेस किया तो हमें फिर आपका ये वाली रिएक्शन आपका दिखाई देगी। ये कभी-कभी आपका पेपर में डायरेक्टली आपका क्वेश्चन पूछ सकता है तुमसे। अब सर यहीं से ना आपकी दो रिएक्शन और आएँगी आपका निकलकर, एक होती है आपकी एक्सोथर्मिक रिएक्शन और एक होती है आपकी एंडोथर्मिक रिएक्शन। एंडोथर्मिक रिएक्शन देखो सुनो, एक्सोथर्मिक रिएक्शन में आपका जो है हमेशा याद रखिएगा कि यहां पर लॉस ऑफ हीट आपको देखने को मिलेगा। मान लो पेपर में आप भूल गए, ठीक है, मान लो पेपर में आप भूल गए, तो ये आपका एक एग्जाम्पल होता है लॉस ऑफ ऑक्सीजन। समझ रहे हो मेरी बात? यहां पर आपका क्या देखने को मिलेगा, लॉस ऑफ ऑक्सीजन, या फिर आपका जो है हीट जो है वो आपकी क्या हो रही है, लॉस हो रही है, लॉस, ठीक है। और यहां पर एंडोथर्मिक रिएक्शन में, ये एक्सोथर्मिक में क्या हो रहा है, एक्सोथर्मिक में आपका ऑक्सीजन जो है, जो मेरी आपका हीट है वो लॉस हो रही है। और जब मैं आपका एंडोथर्मिक रिएक्शन के बारे में बात करूंगा, एंडोथर्मिक में, तो यहां पर आपका जो है ऑक्सीजन या फिर आपका जो मेरी हीट है वो गेन हो रही है। इसको गैंडो भी लिखते हैं। अब देखो ये याद करने का तरीका है, समझ रहे हो मेरी बात, कोई गलत नहीं लेगा इसको, ऐसे भी याद रख सकते हो तुम। तो एक्सोथर्मिक रिएक्शन में आपका क्या होगा, एक्सोथर्मिक रिएक्शन आपका जो है जहां पर लॉस ऑफ हीट देखने को मिलेगा। एंडोथर्मिक रिएक्शन क्या होती है, जहां पर हीट आपका एब्जॉर्ब होती है, जहां पर हीट क्या होती है, एब्जॉर्ब होती है। सर ऐसे समझ में नहीं आया, कोई रिएक्शन दे सकते हो? हाँ दे सकता हूं। देखो देखो ये, ये है सीओ, इसको कहते हैं चूना पत्थर, समझ रहे हो मेरी बात, चूना है ये चूना।
अगर मैं इसको आपका पानी के साथ रिएक्ट करूंगा, समझ रहे हो मेरी बात, तो ये पानी में आपका मिक्स होकर यहां से हीट क्या करेगा, हीट जब भी तुम देखना घर में आपका दिवाली के टाइम पर पुताई हो रही हो ना, तो एक चूने वाला आएगा, चूने वाला जैसे ही आपका चूने को पानी में डालता है वहां से भाप निकलती हुई जाती है ऊपर से। तो ये मुझे देगा C A O H whole twice, ये एक्वस सॉल्यूशन आपका मेरा बन गया, और इसमें से आपका जो रिलीज होगी वो हीट रिलीज हो जाएगी। अगर मैं यहीं पर आपका जो है गिव एंड टेक की बात करूं तो यहां से आपका जो है बेसिकली तुम एंडोथर्मिक में किसी भी चीज को, हीट को आपका जो है क्या होते हुए देखोगे, आपका आते हुए देखोगे। हीट आपका जो यहाँ पर क्या देखने को मिलेगी, हीट मुझे आते हुए दिखाई देगी। जैसे ही आपका जो हीट आते हुए दिखाई दी तो मैं उसका एक, एक, एक बढ़िया देता हूं, nitrogen plus three H two plus heat, समझ रहे हो मेरी बात। अगर मैंने हीट आपका ली है तो हीट आपका लेने का मतलब मेरा ये है कि हीट को तुम इस तरीके से आपका देख सकते हो कि ये तुम्हें आपका वापस देगा टू एन एच थ्री, समझ रहे हो मेरी बात। अब तुम ये आपका जो देख रहे हो ये एक रिएक्शन आपको तुमको मिल रही है और ये फॉर्म में कैसी है, ये गैस की फॉर्म में है। तो ये सर हमारे आपका एक्सोथर्मिक और एंडोथर्मिक के आपका एग्जाम्पल होते हैं। अब इन्हीं आपका जो है बेसिकली कंपोजिशन के या केमिकल आपका रिएक्शन के अलग-अलग टाइप होते हैं। जैसे आपका सर एक सबसे पहले हम पढ़ते हैं आपका क्या, डीकम्पोजिशन रिएक्शन। डीकम्पोजिशन के बाद आपका जो है सर यहीं से फिर आपको जो है अलग-अलग आपका एग्जाम्पल देखने को मिलेंगे। एक आएगा सर आपका डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन, इसको भी हम आपका समझेंगे। डिस्प्लेसमेंट के बाद आपका जो है फिर एक रिएक्शन आपकी आएगी double displacement reaction. Double displacement के बाद आपका जो है सर एक हम और आपका देखेंगे, डबल डिस्प्लेसमेंट के बाद ऑक्सीडेशन रिडक्शन की बात करेंगे। और ये जो डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन आपको दे रखी है, इस डिस्प्ले ये सॉरी डिकम्पोजिशन रिएक्शन दे रखी है, इस डिकम्पोजिशन रिएक्शन को फर्दर तोड़ेंगे, इसमें आपका एक पढ़ेंगे सर थर्मल। अच्छा इसके अलावा थर्मल के अलावा एक और होती है जिसको कहते हैं फोटो, फोटो मतलब कैसे क्या आपका चेंजेस होंगे, और एक होती है सर आपके पास इलेक्ट्रो डिकम्पोजिशन। तो इनको आपका देखेंगे, ठीक है। डिस्प्लेसमेंट हो गया, ठीक है। इसके अलावा आपका जो है और जितनी भी आपका रिएक्शन होंगी वो मैं आपको क्या करूंगा, वो मैं आपको अगली वीडियो में पढ़ाऊंगा, ठीक है सर। एक बार इसको रिवाइज कर लीजिएगा। अगर सेशन पसंद आए तो प्लीज आपका कमेंट सेक्शन आपके लिए ओपन है, इसको लिख के जाइएगा। जितनी तेजी से आपका जो है हमारे सब्सक्राइबर बढ़ जाएंगे तो उतनी तेजी से मैं शायद लाइव क्लासेस भी आपका ले पाऊँ फिर आपके लिए। तो अभी के लिए फिलहाल आपका ये रिकॉर्डिंग सेशन आपके लिए रहेंगे, इनको प्लीज़ आपका पढ़ते रहिए। अगर आपको थोड़ा भी सीखने को मिल रहा है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिख के जाइएगा। तब तक के लिए अपना ध्यान रखें, मैं मिलूंगा आपको नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद एवरीवन।